सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर से दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो, हाय, सलाम, नमस्ते, आदाब। कैसे हैं आप सब लोग? मैं सोना और स्वागत है आपका Sona's Healthy Kitchen में। तो कुछ ही दिनों में ना ईद आने वाली है, इसलिए आप सभी को एडवांस में ईद मुबारक। और ईद के ख़ास मौके पर स्पेशली ना सेवइयाँ बनाई जाती है। तो शीर खुरमा की रेसिपी तो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको उसका लिंक दे दूंगी, तो आप उस रेसिपी को ज़रूर से देखिएगा और इस ईद पर ना शीर खुरमा ज़रूर से बनाइएगा। साथ ही मैं आज जो मैं रेसिपी लेकर आई हूँ इसका नाम है seviyan ka zarda, जिसे ना seviyan ka meetha भी कहा जाता है। और ये एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। इससे आपका ये जो जर्दा है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो इस ईद पर आप खीर के साथ साथ ना इसे भी ट्राई कर सकते हैं। तो आइए बिना देर किए इस ज़बरदस्त से डेजर्ट को बनाना स्टार्ट करते हैं। सेवइयों के इस मीठे को बनाने के लिए कुछ INGREDIENTS देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले ली है 1.5 कप जितनी सेवइयाँ, जो कि मोटी वाली सेवइयाँ हैं और ये रोस्टेड नहीं है, तो हमें इसी तरीके की ले लेनी है। इसके बाद में ना इसी के अकॉर्डिंग हमें ले लेनी है चीनी। तो 1.5 कप जितनी मेरी सेवइयाँ थी, 1 कप ले ली है मैंने चीनी। घी हम इसमें आवश्यकता अनुसार ले लेंगे। आधी छोटी चम्मच ले लिया मैंने इलायची का पाउडर। और ड्राई फ्रूट्स में देखें 10 ले लिए मैंने बादाम, 10 ले लिए काजू, 10 से 12 ले ली है किशमिश, कुछ ले ली है मैंने नारियल के स्लाइसेस और पिस्ता ले लिए जिन्हें मैंने चॉप कर लिया है, और 1 टेबल स्पून टूटी फ्रूटी, और ये ले लिया है मैंने ऑरेंज रेड फूड कलर। तो अब चलते हैं गैस की तरफ और इसे पकाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को ऑन करके उस पर एक फ्राइंग पैन रख दिया है और इसमें डाल दिया है 1 टेबल स्पून जितना घी। तो अभी ना काफ़ी देर से लाइट गई हुई थी और अभी आई है और इसका जो पावर है ना बहुत ही ज़्यादा कम आ रहा है, इसलिए जो वीडियो है ना थोड़ा सा धुंधला धुंधला बन रहा है, तो इसलिए don't mind, आप केवल इसकी रेसिपी पे ध्यान दें। तो यहाँ पर मैंने जैसे घी मेल्ट हो गया सबसे पहले इसमें बादाम डाल दिए, क्योंकि इनको रोस्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो जैसे इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, इसके बाद में हम बाकी सारे जो ड्राई फ्रूट्स हमने कट करके रखे थे ना वो डाल देंगे। अब देखिए यहाँ पर ना ड्राई फ्रूट्स अपनी इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा ले सकते हैं, या जो आपको पसंद है वो बढ़ा सकते हैं और जो कम पसंद है उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ना सारे के सारे ड्राई फ्रूट्स जो हैं फ्राई हो गए हैं। अब हम इसे क्या करेंगे, एक झर की मदद से बाहर निकाल लेंगे। इससे क्या होगा कि जो घी है ना एक्स्ट्रा वो इस पैन में ही रह जाएगा। तो इस तरीके से ना जिस प्लेट में हमने इन्हें काट के रखा था उसी प्लेट में मैं इन्हें निकाल रही हूँ, क्योंकि एक्स्ट्रा बर्तन हमें ख़राब नहीं करने हैं।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनका कलर जो है मैंने ज़्यादा डार्क नहीं करा है। अगर इनका कलर थोड़ा डार्क कर देते हैं तो इसमें जलने की स्मेल सी आती है। इसके बाद में फिर से मैं 1 टेबल स्पून जितना घी डाल रही हूँ और जैसे ही वो मेल्ट हो जाएगा उसके बाद में हमें इसमें सेवैयाँ डाल देनी है, क्योंकि यहाँ पर हम सेवैयों को रोस्ट करेंगे घी के अंदर। तो देखें इस तरीके से चलाते जाएं और कम से कम 2 से 3 मिनट लगेंगे। धीरे धीरे सेवैयों का कलर जो है वो चेंज होता जा रहा है। अभी जो कलर है ना इसका हल्का सा लाइट ब्राउन होने लगा है। हमें थोड़ा सा इसे और रोस्ट करना है। तो मुश्किल से 2 से 3 मिनट लगते हैं और ये अच्छे से रोस्ट हो जाती है। तो देखें अभी जो है ना बहुत ही अच्छा सा इसका कलर आ गया है। इससे ज़्यादा हमें इसको रोस्ट नहीं करना है, वरना जैसे ड्राई फ्रूट्स के लिए मैंने कहा जलने की स्मेल आती है, ठीक वैसे ही इसमें भी आएगी। तो बहुत ही प्यारा सा कलर आया है। बस इसी स्टेज पे हमें इसे बाहर निकाल लेना है। तो सेवइयों को बाहर निकालने के बाद में थोड़ा सा घी इसमें बच गया था, लेकिन मैं 1 टेबल स्पून जितना घी इसमें और डाल रही हूँ। तो टोटल मिलाकर जो हमने घी काम में लिया है वो 3 टेबल स्पून है। और जैसे ही वो मेल्ट हो जाएगा इसमें हमने चीनी डाल लेनी है। तो 1 कप मैंने चीनी डाली है और 2 कप मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ। तो देखिए जिस कप से मैंने पानी डाल रही हूँ ना इसमें, इसी कप से मैंने सेवइयों को मेज़र किया था। तो 1.5 कप सेवइयाँ थी, 1 कप उसके हिसाब से चीनी ले ली है और 2 कप पानी ले लिया है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है। इसके अकॉर्डिंग अगर आप बनाएंगे ना तो आपकी सेवइयाँ बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हो जाएगी। और अगर फिर भी आपको मीठा थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो आप इसकी मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं। अब जैसे ही थोड़ा थोड़ा ये मेल्ट होने लगेगा उसके बाद में ना हम इसमें डाल देंगे इलायची का पाउडर। तो ये आधी छोटी चम्मच है और 1 चुटकी इसमें डाल देंगे हम ऑरेंज रेड फूड कलर। तो ये बहुत ही अच्छा कलर लाने के लिए है। और जैसे ही ना इसमें चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी तब तक हम इसे चलाएंगे और उसके बाद में इसमें उबाली आने देंगे। तो देखिए यहाँ पर ना उबाली आने लगी है। अब हम इसमें रोस्ट की हुई सेवइयों को डाल देंगे और अच्छे से इस बाउल को इस तरीके से स्पैटुला की मदद से पोंछ कर निकाल लेंगे। इससे क्या होगा ना, जो सेवइयाँ इसमें लगी हुई है वो भी निकल जाएगी और जो एक्स्ट्रा घी है ना वो भी सारा इसके अंदर आ जाएगा। और इसे एक बार इस तरीके से चला लेंगे। ज़्यादा देर हमें नहीं चलाना है, बस एक बार मिक्स करने के बाद में इसमें ढक्कन लगा देना है और इसे 10 से 12 मिनट के लिए कुक होने देना है। बीच बीच में इसे संभालते भी रहना है ताकि नीचे चिपके नहीं। तो देखें 10 से 12 मिनट हो गई हैं और जो पानी है ना ऑलमोस्ट खुश्क हो चुका है और सेवइयाँ भी हमारी सॉफ्ट हो गई हैं। तो इसी स्टेज तक हमें इसे पकाना है। और उसके बाद में हमें क्या करना है, जो ड्राई फ्रूट्स हमने रोस्ट करके रखे थे घी के अंदर वो इसमें ऐड कर देने हैं। तो यहाँ पर मैं पूरे नहीं डाल रही हूँ, थोड़े बहुत बचा लेंगे ताकि बाद में हम गार्निश कर सकें। तो इसमें ना ड्राई फ्रूट्स बहुत ही अच्छा टेस्ट देते हैं, ख़ास तौर पर जो नारियल की स्लाइसेस है ना ये कोकोनट की, वो इसमें बहुत ही ज़्यादा उम्दा टेस्ट देती है। तो आप इसे ज़रूर से ऐड करें।
और एक बार इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद में जो टूटी फूटी रखी थी हमने, जिसे चेरी भी कहा जाता है, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मेरे पास मिक्स वाली थी, लेकिन जो बिल्कुल लास्ट में बची थी ना वो ग्रीन कलर की बची है, बिल्कुल इक्के दुक्के दाने बचे हैं थोड़ा अलग कलर के, तो मैंने वो डाल दिया है, जो कि इसके अंदर बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन दे रहे हैं। तो देखें सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और इस तरीके से मिक्स करने के बाद में हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसे ढक कर 5 मिनट के लिए रेस्ट पे देना है। इससे क्या होगा, ये दम पर लग जाएगा और 5 मिनट के बाद में जो हमारी सेवइयाँ हैं ना वो बिल्कुल बनकर तैयार है। और ये अब क्या अपने ही भाप के अंदर बिल्कुल अच्छे से खिली खिली बन जाती है। तो बहुत बढ़िया हमारी ये सेवइयाँ बनकर तैयार हुई है। आप इसे ईद की दावत में बनाएं, सेवइयों की खीर के साथ में, या नॉर्मल आपका जब भी मीठा खाने का मन हो तब भी आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अब इसे ना हम सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए जी, लाजवाब सी हमारी sewaiyo ka zarda या seviyan ka meetha बनकर तैयार हो गया है, जो कि बहुत ही झटपट से बन जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो इस बार ईद पर आप इसे ज़रूर से बनाएं, खाएं, मज़े करें। आपके फ्रेंड्स को, आपके मेहमानों को ये काफ़ी पसंद आएगा। तो I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपके अपने चैनल Sona's Healthy Kitchen को सब्सक्राइब करें और दुआओं में याद रखें। Thank you.